हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम देखेंगे योनिव्यापद की ट्रिक अकॉर्डिंग टू चरक, सुश्रुत और वाग्भट। तो सबसे पहले बात करते हैं अकॉर्डिंग टू चरक। तो चरक ने, आचार्य चरक ने इसके भेद बताए हैं। पहला है वातज, वातज, फिर पित्तज, कफज, त्रिदोषज, वात पित्तज और वात कफज। वातज कितने बताए हैं? टोटल ग्यारह। पित्तज बताए हैं तीन, कफज बताए हैं एक, सन्निपातज बताए हैं एक, वात पित्तज है दो, वात कफज भी है दो। तो अब इनको याद करेंगे। सबसे पहले आपको याद रखना है वातज में, वातज में क्या है? पहला है वातिकी, वातिकी, वातिकी इसमें आ जाएगा। पित्तज में नाम से पैत्तिकी, पैत्तिकी। इसके बाद कफज में है श्लेष्मकी, श्लेष्मकी। फिर है त्रिदोषज में आ जाएगा सन्निपातकी, सन्निपातकी। ठीक है, इतना याद हो गया। अब इसके बाद वात और पित्त, तो वात ना बोल के हम क्या बोलेंगे? वायु, वायु और पित्त। तो पित्त से इसमें परिप्लुता, प से परिप्लुता, परिप्लुता, और क्या आ जाएगा इसमें? व से वायु है ना, तो व से वामिनी। तो दो कौन कौन से होंगे, हो गए इसमें, वामिनी और परिप्लुता। ठीक है, इसके बाद आ जाता है वात और कफज, वायु और कफज। तो उसमें प से क्या था? परिप्लुता था। इसमें क से क्या है? कर्णिनी है। क्या है? कर्णिनी, ये आ जाएगा। और वायु, वहाँ पे, वहाँ पे क्या था? अब व से क्या था? वामिनी। यहाँ पे व नहीं देखेंगे, यू, व के बाद क्या आता है? वायु, उ, उ से क्या आ जाएगा इसमें? उपप्लुता। क्या आ जाएगा? उपप्लुता, उपप्लुता, उपप्लुता। ठीक है, तो ये हो गया। अब बाकी ऊपर की याद करते हैं। तो श्लेष्मकी आपको एक हो गया, एक ये सन्निपातकी में सन्निपातकी, वात पित्त से एक वायु और पित्त से क्या आ जाएगा? प से परिप्लुता और व से वामिनी, और यहाँ पे व और क से क्या हो जाएगा? क से क्या है? कर्णिनी, और वायु उ से क्या है? उपप्लुता।
अब पित्तज में आते हैं, तो पित्तज में क्या है, एक तो पैत्तिकी हो गया, दूसरा क्या है, रक्त योनि, क्या है, रक्त योनि, रक्त योनि, और तीसरा क्या है, अरजस्का, क्या है, अरजस्का, अरजस्का। तो इसको कैसे याद करेंगे कि इतना तो आपको पता होगा कि जो रक्त है वो पित्त का क्या है, आश्रय है, ठीक है ना। तो पित्त रक्त क्या है, आश्रय है, और पित्त क्या है, आश्रयी है। तो कैसे याद करेंगे कि अरे रक्त पित्त का आश्रय है, अरे रक्त पित्त का आश्रय है, ठीक है। तो तीन याद हो गए, अरे से हो जाएगा अरजस्का, रक्त से हो जाएगा रक्त योनि, और पित्त से पैत्तिकी। तो अरे रक्त पित्त का आश्रय है, तो ये तीन आपको ऐसे याद हो जाते हैं। अब इसके बाद चलते हैं वातज। वातज में, तो वातज में कितने हैं टोटल, इलेवन। तो इलेवन में आपको एक याद है वातिकी, बाकी दस हम याद करेंगे। तो इसके लिए ट्रिक है, पहले ट्रिक देखते हैं। साठ अचार, साठ अचार अंत में, अंत में सुषमा के पुत्र ने दबा के खाया, दबा के, दबा के खाया। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे साठ से क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे साठ से क्या हो जाएगा, संडी। अचार से इसमें तीन चीज़ें आ जाएंगी, पहला है अचरणा, फिर अतिचरणा, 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 फिर आ जाएगा इसमें प्रागचरणा, प्रागचरणा। अंत से क्या हो जाएगा, अंत से हो जाएगा अंतमुखी, अंतमुखी और सूचीमुखी, अंतमुखी और सोचीमुखी, ठीक। इसके बाद आ जाएगा सुषमा, तो सुषमा, तो शुष्क, सुषमा से क्या हो जाएगा? पहला तो हो जाएगा शुष्क, क्या हो जाएगा? शुष्क। अम्मा से क्या हो जाएगा? महायोनि, महायोनि, महायोनि हो जाएगा। पुत्र से हो जाएगा पुत्रघ्नि, क्या हो जाएगा? पुत्रघ्नि। दवा से क्या हो जाएगा आपका? दवा से हो जाएगा उदावर्तिनी, उदावर्तिनी। तो ये हो गए आपके टोटल ट्वेंटी योनिव्यापद अकॉर्डिंग टू चरक। अब देखते हैं according to Vagbhata, according to Vagbhata. और इनका और चरक का बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, लगभग लगभग सेम ही है। इन्होंने वातज ग्यारह ही बताए हैं, पित्तज चरक ने तीन बताए थे, इन्होंने दो बताए हैं। कफज इन्होंने भी एक बताया है, त्रिदोषज, त्रिदोषज इन्होंने भी एक ही बताया है। वात पित्तज दो हैं, पित्तज कफज भी, सॉरी सॉरी वात, वात और कफज, वात और कफज कितने हैं? दो हैं। और इन्होंने एक एक्स्ट्रा बताया है, क्या है? कृमिज, कृमिज एक आपको इसमें एक्स्ट्रा याद रखना है, कृमिज, एक कृमि बताया है। बाकी सब कुछ सेम है। पित्तज चरक ने तीन बताए थे तो इन्होंने दो बताया है और एक एक्स्ट्रा क्या बता दिया है? कृमिज, ठीक है। अब आते हैं सबसे पहले वातज में। तो वातज के लिए मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि साठ अचार अंत में सुषमा के पुत्र ने दबा के खाया। ट्रिक क्या थी? साठ अचार अंत में सुषमा के पुत्र ने दबा के खाया। साठ अचार सुषमा के पुत्र ने दबा के खाया। तो यहाँ पे साठ से क्या हो गया था? संडी। अचार से तीन चीज़ें बताई थी मैंने इसमें, क्या क्या? अचरना, अतिचरना और प्रागचरना, ठीक है। सुषमा से क्या बताया था? सुस, सुस, सुस्का और महायोनि। पुत्र से क्या था? पुत्रग्नि। दवा से क्या था? उदावर्तनी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें, यहाँ पे दो चीज़ों पे ज़्यादा फोकस किया गया है। साठ अचार सुषमा के पुत्र ने दवा खाया, तो अचार और पुत्र यहाँ पे क्या है? सेंटर पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वाग्भट ने क्या क्या नहीं माना है, ठीक है। तो वाग्भट ने क्या नहीं माना है? पहला है अचरना, क्या नहीं माना है?
अचरणा को नहीं माना है, अचरणा, अचरणा को नहीं माना है। और क्या नहीं माना है? पुत्रग्नि, पुत्रग्नि को नहीं माना है। तो अचरणा और पुत्रग्नि, अचरणा और पुत्रग्नि को नहीं माना है। उसके जगह क्या माना है? क्या माना है? वामिनी, वामिनी और वामिनी और जातग्नि, जातग्नि, ठीक है ना। इसको याद कैसे करेंगे? बाकी सब कुछ सेम है, याद कर सकते हैं ऐसे। वाग्भट ने बजा दी, क्या कर दी? बजा दी, ठीक है ना, बैंड बजा दी, ठीक है। तो इस ट्रिक की बैंड बजा दी। कैसे बजा दी बैंड? अचरना और पुत्रग्नि को हटा के, अचार और पुत्रग्नि को हटा के। तो दो चीज़ें हटा दी हैं इसमें, अचरना और पुत्रग्नि। एक्स्ट्रा क्या है? वामिनी और जातग्नि। क्या है? वामिनी और जातग्नि। तो हो गया टोटल ये इलेवन। अब आगे चलते हैं। अब इसमें आपका कफज सेम है, कफज वाला कफज जो है सेम है। कफज में क्या है? श्लेष्मिकी उन्होंने माना है और वाग्भट ने भी माना है, ठीक है। और त्रिदोष, त्रिदोषज में सन्निपातकी चरक का इनका सेम है, सन्निपातकी सेम है। इसके बाद वात और कफज, वात और कफज भी सेम है, ठीक है। तो सेम सेम की बात नहीं करेंगे, ठीक है। अलग क्या है? तो अलग क्या है इसमें? पित्तज, पित्तज में चरक ने तीन माने थे, कौन कौन सा? पैत्तिकी, पैत्तिकी, रक्तयोनि और रक्तयोनि और अरजस्का, अरजस्का, ठीक है। तो उसकी ट्रिक क्या थी कि अरे रक्त पित्त का आश्रय है, अरे रक्त पित्त का आश्रय है। तो यहाँ पे देखिए चरक जी क्या है, चौंक रहे हैं, ठीक है ना, कि अरे रक्त पित्त का आश्रय है। और वाग्भट क्या है, चौंक नहीं रहे हैं इसमें, ठीक है ना, चौंक नहीं रहे हैं। उन्होंने क्या किया, इसको हटा दिया है, ठीक है ना, रक्त पित्त का आश्रय, ठीक है भाई, आश्रय है तो है, ठीक है ना। तो उन्होंने अरजस्का, अरजस्का को वाग्भट ने नहीं माना है। क्या माना है? पैत्तिकी और रक्तयोनि, पैत्तिकी और रक्तयोनि। अब इसके बाद क्या है, बच गया वातज और पित्तज। वातज पित्तज में प से हो, क्या होता था? परिप्लुता। क्या होता था? परिप्लुता, ठीक है ना। अब इसके बाद इसमें क्या माने थे वो, चरक ने क्या माना था? व से क्या मान लिया था उन्होंने? वामिनी, ठीक है। यहाँ पे एक आपको वामिनी हटा के क्या याद रखना है? लोहित छाया। क्या याद रखना है? लोहित, लोहिता छाया, लोहिता छाया, ठीक है। ये आपको इसमें एक्स्ट्रा याद रखना है, ठीक। अब क्या बच गया इसमें? अब लास्ट है कृमिज, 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 कृमिज में क्या आ जाएगा इसमें? विप्लुता। क्या आ जाएगा? विप्लु, विप्लुता, विप्लुता, ठीक है। विक्की से याद रखते हैं आप, विक्की कैसे, विक्की, विप्लुता और कृमिज। तो ये हो गए आपके अकॉर्डिंग टू चरक और अकॉर्डिंग टू वाग्भट योनि व्यापद की संख्या।